हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल BC Centre में। इसके पहले मैंने पार्ट वन वीडियो बना रखा था, जिसमें से मैंने ये बताया था कि यूज़र नेम और पासवर्ड आपको कैसे क्रिएट करना है, ठीक है। ये semester 1 वाले स्टूडेंट के लिए जो एग्जामिनेशन फॉर्म भरना चाहते हैं, ठीक है। तो अभी तक अगर आप यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं बनाए तो मेरा पार्ट वन का वीडियो जाकर के देखो और पहले यूज़र नेम और पासवर्ड बनाओ, ठीक है। ये वीडियो उन स्टूडेंट के लिए जो यूज़र नेम और पासवर्ड बना लिए हैं, ठीक है। तो अब आगे का फॉर्म कैसे भरना है, और ये इसी पार्ट टू में ये वीडियो खत्म हो जाएगा पूरा। उसके बाद एग्जामिनेशन फॉर्म भर के आपका कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। तो देखो, आप लोगों को पिछला वीडियो में याद होगा, ठीक है, जब आप लोग फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर लिए होंगे तो यहाँ पे आपको इस प्रकार का लिखा हुआ आया होगा कॉन्ग्रेचुलेसन्स, और आपका यूजर आईडी और पासवर्ड यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। यही यूजर आईडी और पासवर्ड यहाँ पे आपको क्या करना है, डालना है, ठीक है। तो चलो हम अपना यूजर आईडी और पासवर्ड डालते हैं। ध्यान दें, अगर आपको नहीं पता है तो यूजर नेम में आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होता है, ठीक है। यूजर नेम में आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होता है जो आपके ये रजिस्ट्रेशन स्लिप में होता है, ठीक है। और पासवर्ड में जो आप लोग जिस टाइम आप लोग क्या किए थे, यूजर नेम और पासवर्ड बना रहे थे, तो उस टाइम जो पासवर्ड रखे थे, जैसे अगर आपका पवन है तो आप लोग पवन एट the rate एक दो तीन कुछ भी रखे होंगे, पिछला वीडियो आपको मैंने बता रखा था, ठीक है। तो चलो हम यहाँ पे क्या करते हैं, यूजर नेम और पासवर्ड में यहाँ पे क्या करते हैं, डालते हैं और लॉगिन करते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने यूजर नेम में ये आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो मैंने डाल लिया, ठीक है। और जो मैंने पासवर्ड क्रिएट किया था वो भी मैंने क्या कर लिया है, डाल दिया, ठीक है। अगर यूजर नंबर पासवर्ड नहीं बनाए तो आपका आगे का प्रोसेस नहीं होगा, ठीक है। इसलिए सबसे पहले आप लोग क्या करें, पार्ट वन का वीडियो देखकर यूजर नंबर पासवर्ड बनाने के लिए सीखे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर आपका यूजर नेम एंड पासवर्ड डालना है, तो मैंने यहाँ पर डाल दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम सर्च के बटन पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे, ठीक है। नीचे देखो यहाँ पे लॉगिन के बटन यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है, लॉगिन। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, लॉगिन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। देखो मैंने जैसे ही यहाँ पे लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक किया, यहाँ पे आपका इस प्रकार का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन फॉर्म दिखेगा, ठीक है। इस एग्जामिनेशन फॉर्म पे आपको क्या कर देना है, क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अगर आप पढ़ना चाहेंगे तो आपको यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है examination form for UG courses and PG semester examination form या तो फिर अदर कोर्सेज एग्जामिनेशन फॉर्म, इस प्रकार का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, देखो उसके बाद आपको examination form for UG courses पर क्लिक करना है, ठीक है। तो हम इस पर आपको क्लिक करके दिखा देते हैं, ठीक है। Then जैसे उस पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन कुछ आएगा भरने के लिए, आपको यहाँ पे भरना है सेलेक्ट कोर्सेज में आपको FYUGP भरना है। सेमेस्टर में आपको semester 1 में है तो semester 1 सेलेक्ट करना है। And student type, student type में आपको क्या भरना है, रेगुलर। आप लोग रेगुलर हैं तो रेगुलर, अगर ई एक्स रेगुलर है तो ई एक्स रेगुलर, ठीक है। बट जितने भी सारे स्टूडेंट न्यू स्टूडेंट हैं वो रेगुलर ही भरेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर खुद से भर जाएगा यहाँ पे, ठीक है, या तो फिर पहले से भरा हुआ रहेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लेफ्ट साइड में सर्च का ऑप्शन दिख रहा है, इस सर्च के बटन पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है, ठीक है। Then जैसे ही सर्च के बटन पे क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे हर एक इन्फॉर्मेशन कुछ कुछ भरा हुआ रहेगा और कुछ कुछ आपको खुद से भरना है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आपका फोटो आ गया, ठीक है, नेम ऑफ स्टूडेंट आ गया है, फादर नेम आ गया है, मदर नेम आ गया, डेट ऑफ बर्थ आ गया आपका यहाँ पे, ठीक है, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट नेम इन हिंदी, आपको यहाँ पे अपना नाम हिंदी में डालना है, ठीक है, जेंडर डालना है, कास्ट कैटेगरी डालना है, ईमेल आईडी भरा हुआ रहेगा, फ़ोन नंबर आपको डालना है, फ़ोन नंबर डाला हुआ रहेगा, ठीक है। फिर आधार नंबर आपको डालना है, फिर डेट ऑफ एडमिशन, ये सबसे बड़ी बात होती है, ठीक है। तो डेट ऑफ एडमिशन जो आप लोग एडमिशन करवाए थे ना कॉलेज में, वो डेट आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। वो आपको स्लिप मिल गया होगा जब आप कॉलेज में एडमिशन करवाए थे, तो वो आपको तो नंबर हो गई है आपके पास कि आप कब कौन सा डेट को करवाए थे एडमिशन, ठीक है। ध्यान दें, जो आप लोग चांसलर पोर्टल के माध्यम से जो अप्लाई करवाए थे ना, वो नहीं अप्लाई करवाए थे इसलिए कि आपका लिस्ट में नाम आ जाएगा, अप्लाई वाला नहीं, जो आप लोग फाइनली जो पैसा दे करके आप लोग शायद दो हज़ार रुपये से प्लस कुछ ऐसा पैसा लगा था, वो पैसा दे करके जो आप कॉलेज में एडमिशन करवाए थे ना, वो डेट ऑफ एडमिशन डालना है। हालांकि डेट ऑफ एडमिशन अगर आप बाय the way अगर मिस्टेक भी डाल दोगे तो डे, डेट ऑफ एडमिशन कोई मायने नहीं रखता है, ठीक है, क्योंकि मैंने बहुत बार फॉर्म भर रखा, मैंने देखा है इस चीज़ों को, बट आप वही डालना जो आप लोग कॉलेज में एडमिशन करवा रखे, ठीक है। सेशन आपका तेईस से सत्ताईस भरा हुआ रहेगा, ठीक है, हम आपको भर के भी दिखाएंगे। फिर रजिस्ट्रेशन नंबर भरना आपको, फिर रजिस्ट्रेशन ईयर, और सबसे बड़ी बात यहाँ पे A B C I D आपको मांग रहा है, A B C I D number. तो जो भी स्टूडेंट लोग A B C I D नहीं बनाए, जा करके A B C I D बना लो। आपको A B C I D अगर नहीं बनाना आता है तो मेरा लिंक जो मैंने एक वीडियो बना रखा है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जा कर के देख लो कि A B C I D कैसे बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद आप आगे बढ़ पाएंगे, नहीं तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको एड्रेस डालना है, pin code, district, state and आपका अगर सेम एड्रेस है तो आप लोग यहाँ पे सेम एज कॉरेस्पॉन्डेंस पर क्लिक करना। मैं आपको भर के दिखाऊंगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। उसके बाद यहाँ पे कॉलेज नेम आ जाएगा आपका, मेजर सब्जेक्ट जो सेलेक्ट किए होंगे वो आ जाएगा, माइनर में, एमडीसी में, एएसी में, सेक में, सब कुछ आपको यहाँ पे भरने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो ये सब कुछ हम भर के दोस्तों यहाँ पे मैं एक का करके सारा कुछ मैंने भर लिया, ठीक है। यहाँ पे देखो मैंने नेम भी भर लिया स्टूडेंट का, फादर नेम भरा हुआ था, मदर्स नेम भरा हुआ था, डेट ऑफ बर्थ भरा हुआ था। यहाँ पे स्टूडेंट नेम इन हिंदी में यहाँ पे सेलेक्ट करने के लिए मुझे मिला था, ठीक है। हो सकता है किसी को ना मिले, ठीक है, तो एक अलग बात है, लेकिन मुझे यहाँ पे हिंदी में मिला था तो मैंने यहाँ पे हिंदी भी सेलेक्ट कर लिया, जो इसका नाम था हिंदी में। जेंडर फीमेल, कास्ट कैटेगरी आपको सर्च कर लेना जो भी है यहाँ पे, ठीक है। उसका ईमेल आईडी भरा हुआ रहेगा, फ़ोन नंबर भरा हुआ रहेगा, आपको आधार नंबर भर लेना है। Date of admission, date of admission आप लोग जो कॉलेज में एडमिशन करवाएं तो वो या तो फिर यूनिवर्सिटी में, अगर यूनिवर्सिटी वाला है तो यूनिवर्सिटी वाला भी कर सकते हैं। आपको कहाँ पे मिलेगा, चांसलर पोर्टल के में आपको मिल जाएगा, या तो फिर आप लोगों को डॉक्यूमेंट मिलेगा, आपको खुद पता होगा कि आपका एडमिशन कब हुआ है, ठीक है। हालांकि मैंने आपको पहले बता रखा था ये ज़्यादा मायने नहीं रखता। ये सेशन भरा हुआ रहेगा, क्लास रोल नंबर भरा हुआ रहेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर भरा हुआ रहेगा, रजिस्ट्रेशन ईयर भरा हुआ रहेगा, फिर A B C I D जो आप लोग A B C I D बनाए थे, अगर नहीं बनाए तो जाकर के बना लो, बहुत आसान तरीका से बन जाता है, ठीक है, ठीक है। और बना करके वो A B C I D आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे, भर देंगे यहाँ पे, ठीक है। चलो उसके बाद यहाँ पे ध्यान ध्यान देना आपको कि जो A B C I D होता है वो बारह नंबर का होता है, ठीक है। बारह नंबर का आपको सारा डिजिट लिख देना, बीच में कोई भी चीज़ को नहीं घुसाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस, देखो मैंने एड्रेस यहाँ पे सब कुछ क्या कर लिया, भर लिया है। उसके बाद यहाँ पे लिखा गया है सेम एज करस्पॉन्डेंस, मतलब कि मेरा जो एड्रेस है सो और जहाँ पे भी हम रह रहे हैं सो दोनों मेरा सेम है, ठीक है। तो हम इस पर टिकट लगा देंगे तो ऊपर वाला नीचे आपका भर जाएगा, ठीक है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कुछ और है और आप रह कहीं और रहे हैं तो यहाँ पे अलग अलग भर सकते हैं, ठीक है। हालांकि सबका सेम ही होगा, आप लोग सेम ही डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर यहाँ पे कॉलेज नेम भरा हुआ रहेगा, डिसिप्लिन भरा हुआ रहेगा, ठीक है। मैं मेजर सब्जेक्ट जो आपका है जो भी लिए होंगे वो भरा हुआ रहेगा। मैंने यहाँ पे इकोनॉमिक्स लिया तो इकोनॉमिक्स है। फिर माइनर सब्जेक्ट भरना आपको, एमडीसी सब्जेक्ट भरना, एईसी सब्जेक्ट आपका भरा हुआ रहेगा, हिंदी, सेक सब्जेक्ट भरना है, B S C one, B S C two. तो ये सारा हम चलो भर लेते हैं, ठीक है। जैसे देखो मेरा मेजर सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स भरा हुआ है, ठीक है, तो ये इकोनॉमिक्स ही मेरा रहेगा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे क्या करते हैं, उसके बाद हम नेक्स्ट यहाँ पे भरते हैं, ठीक है। चलो जो मेरा माइनर पेपर है, ठीक है, वो मेरा माइनर पेपर जो है वो पॉलिटिकल साइंस है, तो हम यहाँ पे क्या ले लेंगे, पॉलिटिकल साइंस, ये हो गया मेरा। उसके बाद एमडीसी पेपर, तो जो एमडीसी पेपर है मेरा वो हिस्ट्री है। ये आपको तब पता चला होगा जब आप लोग एडमिशन लिए होंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे हिस्ट्री सर्च कर लिया, ठीक है। उसके बाद सेक सब्जेक्ट, तो सेक में मेरा जो है वो मैं देख लेता हूँ एंटरप्रेन्योरशिप है, ठीक है। तो हम यहाँ पे ले लेंगे एंटरप्रेन्योरशिप, ये हो गया। उसके बाद बी एस सी वन में, तो जो मेरा बी एस सी वन था उसमें मेरा था, मैं देख लेता हूँ, सब कुछ आपको देख देख करके ही भरना है, ठीक है, गड़बड़ाना नहीं है। मेरा जो बी एस सी वन में था वो मेरा अंडरस्टैंडिंग इंडिया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ले लेंगे अंडरस्टैंडिंग इंडिया, ठीक है। उसके बाद मेरा बी एस सी टू में हेल्थ एंड वेलनेस है, ठीक है, health and wellness yoga education, ठीक है। इस प्रकार से एक बार फिर से बढ़िया से आपको देख लेना है, ठीक है, कि क्या आपने सही भरा या नहीं भरा है, सो ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने सारा कुछ सही भर रखा है, ठीक है। आपको यहाँ से अच्छे से मिला लेना है, ठीक है। मैंने सब कुछ बढ़िया तरीका से मैंने भर लिया है, ठीक है। उसके बाद नीचे आना आपको लेफ्ट साइड में इस बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिख रहा होगा वेरीफाई एंड प्रोसीड पर, तो इस पर आपको क्या कर देना है, क्लिक कर देना है, ठीक है। देन जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे आपके पास यहाँ पे आ जाएगा, आपको सेव कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे स्पष्ट क्या लिखा गया, नेम ऑफ द स्टूडेंट आपको देख लेना है, father name, mother name, form number, university roll number. अभी यूनिवर्सिटी रोल नंबर यहाँ पे आपका खाली होगा, ठीक है, यूनिवर्सिटी रोल नंबर आपका यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है, आएगा आपका एडमिट कार्ड में सीधा। उसके बाद कॉलेज, जिस कॉलेज से आप लोग किए हैं, ठीक है। पेमेंट 650 है, बट आपको थोड़ा सा 10-20 रुपये जीएसटी वगैरह लगेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया पेमेंट गो टू पे और प्रिंट पे, ठीक है। अगर आप लोग फिर से कुछ एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पे एडिट का ऑप्शन दिख रहा है, एडिट यानी प्रीव्यू के नीचे जो एडिट है इस पर जाकर के आप लोग एडिट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पेमेंट, पेमेंट नीचे आपको दिख रहा होगा गो टू पे, यहाँ पे आप लोगों को पेमेंट के ऑप्शन पे गो टू पे पे दिख रहा होगा, इस गो टू पे पे आपको क्लिक करना है, ठीक है।
ठीक है, यहाँ पे जो गो टू पे दिख रहा है, इस गो टू पे पे आपको क्लिक कर देना है और आगे जा कर के आपको पैसा कटा लेना है, ठीक है। हो सकता है कि हर स्टूडेंट की बस की बात नहीं होता पैसा कटाना, ठीक है। तो आप लोग क्या करना, मैं आपको कुछ सलाह देता हूँ पैसा कटाने से रिगार्डिंग, उस चीज़ों को बढ़िया ध्यान देना, नहीं तो शुरू से लास्ट तक तो बढ़िया करोगे और लास्ट में आप लोग फंस जाओगे। देखो मैं बताता हूँ, सबसे पहली बात तो आपको यहाँ तक फॉर्म भर लेना और पैसा तब कटाना है 10 से लेकर के 4 बजे के बीच में आपको पैसा कटाना है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आप तो प्रयास करो 11 बजे 12 बजे ऐसा करके आपको पैसा कटाना है, ठीक है। चलो ये हो गया आपका पहली बात। और दूसरी बात आपको क्या करना है, पैसा कटाने के लिए आपको क्या करना है, अगर आप बहुत बार पैसा कटा चुके हैं, चाहे तो आपके पास एक्सपीरियंस हो तो कटा सकते हैं, पहली बार भी अगर आप कटा रहे हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं, कटा सकते हैं, ठीक है। मान लो कि आपने पैसा कटा लिया, ठीक है, तो दो ही कारण हो सकता है, या तो आपका पैसा कट जाएगा या तो पैसा नहीं कटेगा। पैसा कट गया तो बहुत अच्छा है, ठीक है। अगर पैसा नहीं कटा, ठीक है, तो इसका मतलब ये सीधा सीधी है कि आपसे नहीं होने वाला है, आपको किसी से पैसा कटवा लेना, सीधा सीधी बात है। और यहाँ पे फॉर्म पेंडिंग लिख देगा तो उससे आपको घबराना नहीं है, ठीक है। कभी कभी ऐसा भी केस आएगा कि आपका पैसा तो कट जाएगा लेकिन यहाँ पे आपका पेंडिंग दिखाएगा, ठीक है, डाउनलोड का ऑप्शन नहीं दिखाएगा आपका फॉर्म। तो ऐसा कंडीशन में आपको थोड़ा सा वेट करना है, ठीक है, क्योंकि बहुत लोगों का पैसा कट जाता है और एक दो दिन के बाद वो पेंडिंग जो होता है वो अप्रूवल होता है, ठीक है। तो ये करना है। और फॉर्म जो है आपको डेट से 3-4 दिन पहले ही भर लेना, ताकि अगर पेंडिंग भी हो तो 2-3 दिन के बाद अप्रूवल होता है तो आपका समय बच जाए, ठीक है। तो आपको पहले जितना जल्द हो सके फॉर्म भर के रख लेना, क्योंकि यहाँ पे पेंडिंग 100 में से 70 स्टूडेंट का पेंडिंग ही होता है, बाद में अप्रूवल हो जाता है, फिर बाद में सही हो जाता है, ऐसे केस देखने को मिला है, ठीक है, जो मेरे पास खुद का एक्सपीरियंस है। तो ये मैंने बता दिया, आपको घबराना नहीं है, पैसा कट गया तो दोबारा आपको पे करना भी नहीं है, अगर पैसा कट गया तो दोबारा पे नहीं करना है। और यहाँ पे जो फॉर्म है वो फॉर्म से अगर डाउनलोड हो जाता तो ठीक है, नहीं तो लैपटॉप में ही आपका होगा। जब सब कुछ पैसा वैसा कट जाएगा ना तो यूजर आईडी और पासवर्ड आप जब लैपटॉप में डालेंगे तो वहाँ पे आपका डाउनलोड होगा, क्योंकि हर एक फॉर्म फ़ोन पे पॉसिबल नहीं होता था। अगर फॉर्म में फ़ोन में अगर डाउनलोड होता है तो ठीक है, नहीं तो इसका प्रिंट आउट सीधा आपका लैपटॉप में हो जाएगा, ठीक है। पैसा कटाने से रिगार्डिंग आपको ध्यान रखना है, क्योंकि पैसा बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, ठीक है। पैसा बहुत कीमती चीज़ होता है, तो एक बार पैसा कट गया दोबारा आपको नहीं कटाना है। पेंडिंग है तो थोड़ा सा वेट करना है। और अगर इसके बावजूद कोई दिक्कत है तो आप मेरे नंबर पे क्या कर सकते हैं, मेरे डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया गया है, उस पर आप कॉल करके पूछ सकते हैं, लेकिन आप पैसा को यूज मत करना, ठीक है। ठीक है, बढ़िया से आपको यूज करना है, क्योंकि आपको पैसे की कीमत बहुत अच्छे से पता होगा अगर आप एक मिडिल फैमिली से होंगे तो, ठीक है। अगर कोई दिक्कत है तो मैंने अपना नंबर दे दिया, कॉल करके पूछो, बट आप लोगों को फंसना नहीं है, ठीक है। तो अगर इस तरीका से कोई भी अगर आपको दिक्कत हुआ हो ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके पूछना और बिना सोचे समझे आपको फॉर्म नहीं भरना है, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम का है। फर्स्ट टाइम आपको दिक्कत होगा तो फिर आपको आगे जाकर के बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा, जैसे फ़ोटो वगैरह, सिग्नेचर वगैरह, ये सब चीज़ें में, ठीक है। तो अगर आपको इतना तक समझ में आया कि हम कर सकते हैं तभी करना, नहीं तो आपको कोई ज़बरदस्ती नहीं, सौ डेढ़ सौ फॉर्म भरने का लेगा तो फर्स्ट टाइम लेगा। बाकी जब semester 2 3 4 5 6 8 का भरोगे ना तो बहुत आसानी है, बहुत एक बच्चा से बच्चा भी भर लेगा, बट फर्स्ट में बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। तो अगर हो पा रहा है तो ठीक है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कैफ़े में जा कर के भरवा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा आप लोगों का तैयारी में मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। आप लोग फुल सपोर्ट करेंगे, मुझे विश्वास है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद।